फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं प्रजामण्डल आंदोलन की। प्रजामण्डल आंदोलन बहुत सारे एग्जामों में ये टॉपिक लगता है और इसके लिए मैं लेकर आई हूँ क्वेश्चंस जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और आपको पसंद भी आए आएंगे। अगर आपने ये टॉपिक पढ़ रखा है तो भी आपको रिवाइज करने के लिए हेल्प मिलेगी और साथ ही साथ में मुझे ये बताएं कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं 150 क्वेश्चंस प्रजामण्डल आंदोलन के। तो ये डेढ़ सौ क्वेश्चंस में से आपको कितने सही होते हैं ज़रूर बताएं। तो शुरू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। राजस्थान में स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान जनता में लोकनायक की उपाधि से विभूषित नेता थे। लोकनायक की उपाधि किसे मिली थी राजस्थान में स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान? तो वो मिली थी जयनारायण व्यास जी को। अगला क्वेश्चन है, राजपुताना के किस घराने ने प्रजामंडल को संरक्षण दे रखा था? तो प्रजामंडल को संरक्षण दे रखा था बीकानेर राजघराने ने। प्रथम बार जयपुर राज्य प्रजामंडल के संस्थापक थे। मतलब जयपुर राज्य प्रजामंडल की दो बार स्थापना हुई थी, तो जब पहली बार हुई थी प्रथम बार में उसके संस्थापक कौन थे? तो संस्थापक का नाम पूछा है तो कपूरचंद पाटनी। अगला है, 1938 में जयपुर राज्य प्रजामंडल का प्रथम वार्षिक अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में आयोजित हुआ? तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस में एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर कई जगह पे तो अध्यक्ष पूछा होगा और कई जगह पे संस्थापक, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो यहाँ पर जो 1938 में जयपुर राज्य प्रजामंडल का जो प्रथम वार्षिक अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने अध्यक्षता में आयोजित हुआ, किसकी अध्यक्षता में आयोजित हुआ? तो जमनालाल बजाज। अगला है, राज्य की पहली देसी रियासत कौन सी थी जहां स्वतंत्रता के पूर्व ही जनतांत्रिक व पूर्व उत्तरदायी शासन की स्थापना हो गई थी? तो पहले ही जहां स्वतंत्रता के पूर्व ही हो गई थी जनतांत्रिक और पूर्ण उत्तरदायी शासन की स्थापना, तो वो थी शाहपुरा। शाहपुरा में 14 अगस्त 1947 को ही हो गई थी। राजस्थान सेवा संघ के अध्यक्ष व मंत्री कौन बनाए गए थे? राजस्थान सेवा संघ, राजस्थान सेवा संघ की बात करें तो ये बनाया गया था, स्थापना हुई थी 1919 में राजस्थान सेवा संघ की, और उसके अध्यक्ष और मंत्री कौन बनाए गए थे? तो उसके अध्यक्ष थे विजय सिंह पथिक और उसके मंत्री थे रामनारायण चौधरी। तो ये हमारा first option is correct. Seventh जो है, मेवाड़ प्रजामंडल आंदोलन से संबंधित महिला कौन है? तो मेवाड़ प्रजामंडल आंदोलन से संबंधित औरतें इनमें से तो नारायणी देवी वर्मा है, इन्होंने बहुत प्रमुख भूमिका निभाई थी। राज्य के अत्याचार तथा जेल में अन्याय के विरुद्ध भूख हड़ताल के दौरान मारवाड़ लोक परिषद के किस नेता की मृत्यु उन्नीस छह उन्नीस सौ बयालीस को हुई थी?
मतलब 19 जून 1942 को किस नेता की मृत्यु हुई थी? मारवाड़ लोक परिषद के नेता थे वो, और यहाँ पर राज्य में अत्याचार और जेल में अन्याय के विरुद्ध भूख हड़ताल कर रहे थे। तो बाल मुकुंद बिस्सा। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करना है, प्रजामंडल है, दूसरी तरफ़ संस्थापक हैं। बांसवाड़ा प्रजामंडल के संस्थापक कौन थे? भूपेंद्र त्रिवेदी। धौलपुर प्रजामंडल के संस्थापक थे या, या फिर स्थापनाकर्ता की बात करें तो कृष्णदत्त पालीवाल। सिरोही के थे गोकुल भाई भट्ट, ये सबको पता होगा, सिरोही से गोकुल भाई भट्ट थे। और बूंदिया हाड़ौती प्रजामंडल की बात करें तो पंडित न्यानूराम शर्मा। अगला क्वेश्चन देखें तो अगला क्वेश्चन है, किस प्रांतीय प्रजामंडल ने 1936 ईस्वी में कृष्णा दिवस मनाया? तो किस प्रांतीय प्रजामंडल ने 1936 में मनाया था कृष्णा दिवस? तो Jodhpur. Second option is correct. अगला है, हटुंडी अजमेर में गांधी सेवा आश्रम की स्थापना किसने की? हटुंडी अजमेर में हरिभाऊ ने गांधी सेवा आश्रम की स्थापना की, हरिभाऊ उपाध्याय। राजस्थान सेवा संघ 1919 में इसकी स्थापना हुई थी वृद्धा महाराष्ट्र में। किनके द्वारा की गई थी ये बताना है, तो ये मुझे आप बताओगे। ट्वेल्थ नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें किसने, मतलब ये बहुत बार रिपीट हो चुका है, अगर आपने पहले के मेरे वीडियो नहीं देखे हैं तो उसमें भी देख लेना। राजस्थान सेवा संघ जो 1919 में स्थापना हुई थी वर्धा महाराष्ट्र में, किनके द्वारा की गई थी ये बताना है आपको। तो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट है ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। सो अगले क्वेश्चन पे देखते हैं। उन्नीस सौ उनचालीस के अंत में गठित भरतपुर प्रजा परिषद के प्रथम अध्यक्ष बने थे, कौन बने थे? तो भरतपुर प्रजा परिषद के प्रथम अध्यक्ष थे मास्टर आदित्येंद्र जी। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना जि, जिनके द्वारा की गई थी वह है माणिक्यलाल वर्मा जी के द्वारा। राजेंद्र सिंह निम्नलिखित में से किस संस्थान के संस्थापक हैं? तो वो किसके, राजेंद्र सिंह किस कौन से संस्थान के संस्थापक हैं? तरुण भारत संघ के। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन शाहपुरा प्रजामंडल के संस्थापक सदस्यों में से नहीं था? तो यहाँ पे संस्थापक जो सदस्य थे शाहपुरा प्रजामंडल के उनमें से एक नहीं था। कौन नहीं था? लादूराम व्यास था, अभय सिंह थे और रमेश चंद्र ओझा थे। त्रिलोक चंद माथुर नहीं थे। राजपुताना मध्य भारत सभा का प्रथम अधिवेशन दिल्ली के चांदनी चौक में स्थित मारवाड़ी पुस्तकालय में महामहोपाध्याय पंडित गिरधर शर्मा की अध्यक्षता में आयोजित कब किया गया? ये पूछा गया है कि कब किया गया दिल्ली के चांदनी चौक में मारवाड़ी पुस्तकालय में।
लेकिन अध्यक्षता जो थी इनकी महामहोपाध्याय पंडित गिरधर शर्मा ने की थी। और ये राजपूताना मध्य भारत सभा का आयोजन कब हुआ था ये बताना है। तो इसका राइट आंसर है 29 दिसंबर 1918, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट। किसने अंग्रेजों द्वारा दिए गए राय बहादुर के खिताब को त्याग दिया? किसने त्याग दिया था राय बहादुर के खिताब को? जमनालाल बजाज ने। सिरोही प्रजामंडल की स्थापना 1933 ईस्वी में कहाँ की गई? तो सिरोही प्रजामंडल की स्थापना बम्बई में की गई थी, मतलब राजस्थान से बाहर हुई थी। जैसे बीकानेर की भी कलकत्ता में हुई थी, उसकी भी बाहर हुई थी, और उसी तरीके से सिरोही प्रजामंडल की भी बाहर हुई थी बम्बई में। अगला है सुमेलित करना है, कौन सा प्रजामंडल कब स्थापित किया गया था, उसकी स्थापना वर्ष से हमें मैच करना है। बीकानेर प्रजामंडल 1936, शाहपुरा प्रजामंडल 1938, डूंगरपुर प्रजामंडल 1944, करौली उन्नीस सौ उनचालीस। अगला क्वेश्चन है, जमनालाल बजाज और कपूरचंद पाटनी किस प्रजामंडल से जुड़े हुए हैं? तो कपूरचंद पाटनी और जमनालाल बजाज से, कपूरचंद पाटनी से आप समझ गए होंगे जयपुर प्रजामंडल की बात हो रही है यहाँ। मारवाड़ पब्लिक सोसाइटी ऑर्डिनेंस कब जारी किया गया? 1934 में। राजस्थान का प्रथम प्रजामंडल था, कौन सा पहला प्रजामंडल था राजस्थान का? जयपुर प्रजामंडल। राजस्थान में सर्वप्रथम राजनीतिक गतिविधियों को करने के लिए मारवाड़ प्रजामंडल की स्थापना 1934 ईस्वी में किसने की थी? तो 1934 में मारवाड़ प्रजामंडल की स्थापना भंवर लाल सराफ और जयनारायण व्यास ने की थी। Third option is correct. Jaipur राज्य में सर्वप्रथम राजनीतिक चेतना की अलग किसने जगाई थी, जिसे जयपुर राज्य में जनजागृति का जनक भी कहते हैं? तो जन जयपुर में जनक जनजागृति का जनक किसे कहा जाता है और जिसने राजनीतिक चेतना की अलग सर्वप्रथम जगाई थी वो थे Arjun Lal Sethi. First option is correct. Alwar राज्य में जनजागरण का स्नेह निम्न में श्रेय निम्न में से किसे दिया जाता है? अलवर राज्य में जनजागरण का श्रेय पंडित हरि नारायण शर्मा को दिया जाता है। जैसलमेर में गुंडाराज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसलमेर में गुंडाराज नामक पुस्तक का लेखक कौन था? सागरमल गोपा, जिसको जलाकर मार डाला था जेल में, वो सागरमल गोपा जैसलमेर से संबंधित हैं ये। 15 दिसंबर 1945 को मीठालाल व्यास द्वारा जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना की गई। तो यहाँ पे कितने क्वेश्चन क्लियर हो रहे हैं देखिए फ्रेंड्स, जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना मीठालाल व्यास ने की, एक तो ये हमारा क्वेश्चन क्लियर हो रहा है और दूसरा 15 दिसंबर 1945 को। लेकिन ये कहाँ पर की गई, यहाँ पर ये पूछा हुआ है, तो कहाँ पर की गई थी? जोधपुर में।
जैसलमेर की स्थापना जैसलमेर में ना होकर जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना जोधपुर में हुई थी। Second option is correct. Rajasthan के गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? राजस्थान के गांधी गोकुल भाई भट्ट, वागड़ के गांधी भोगीलाल पांड्या। तो राज, राजस्थान के गांधी से याद रखेंगे गोकुल भाई भट्ट। अगला है, सरकार द्वारा मारवाड़ प्रजामंडल को कब अवैध घोषित कर दिया गया था? तो 5 जून 1937 को। जयपुर प्रजामंडल पुनः गठित कब हुआ? दो बार इन, इसकी स्थापना हुई थी, तो दूसरी बार कब गठित हुआ था ये बताना हमें, तो 9 नवंबर 1936 को। 5 मार्च उन्नीस सौ उनचालीस को जयपुर में किसके नेतृत्व में छह स्त्रियों के जत्थे ने जयपुर में गिरफ्तारी दी? अब यहाँ पे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दो हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे एक तो दुर्गावती देवी शर्मा है और दूसरी रतन देवी शास्त्री। तो इनमें कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि यहाँ पे 5 मार्च उन्नीस सौ उनचालीस को जयपुर के में किसके नेतृत्व में छह स्त्रियों के जत्थे ने जयपुर में गिरफ्तारी दी? क्वेश्चन को ध्यान से देखना और इसका आंसर है रतन देवी शास्त्री। ये जो दुर्गावती देवी शर्मा है इस ये अलग से संबंधित है, वो भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन आप इसको ध्यान में रखेंगे। जयपुर में छह स्त्रियों के जत्थे ने जयपुर में गिरफ्तारी दी रतन देवी शास्त्री के नेतृत्व में 5 मार्च उन्नीस सौ उनचालीस को। और रतन देवी शास्त्री जो थी ये हीरा लाल शास्त्री की पत्नी थी। जून 1941 में अलवर राज्य प्रजामंडल द्वारा आयोजित जागीर माफी प्रजा सम्मेलन राजगढ़ का उद्घाटन किसने किया? तो जून 1941 में किसने किया ये जो जागीर माफी प्रजा सम्मेलन? जागीर माफी प्रजा सम्मेलन राजगढ़ का उद्घाटन किसने किया? श्री सत्यदेव विद्यालंकार ने। सुमेलित करना है, संस्थाएं हैं और उनका स्थापना वर्ष क्या है। तो राजस्थान सेवा संघ से संबंधित तो बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, तो 1919 में। मारवाड़ हितकारिणी सभा 1923, नरेंद्र मंडल 1931 और अखिल भारतीय देसी राज्य परिषद 1927। भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना कहाँ की गई? तो भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना रेवाड़ी में की गई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। 17 जुलाई 1946 को किस राज्य में बीरबल दिवस मनाया गया? तो बीरबल दिवस बीकानेर में मनाया गया। चुन्नीलाल व अमृतलाल पायक का संबंध किस प्रजामंडल आंदोलन से मुख्यतः जुड़ा रहा? तो ये दोनों चुन्नीलाल व अमृतलाल पायक ये प्रतापगढ़ प्रजामंडल से संबंधित हैं। 18 मार्च, अब ये है दूसरा क्वेश्चन। अब इसमें डेट आपने देखी होगी, 18 मार्च उन्नीस सौ उनचालीस को जयपुर में किसके नेतृत्व में शेखावाटी महिलाएँ सत्याग्रहियों ने प्रथम जत्थे ने गिरफ्तारी दी? ये जो था इसका आंसर जो है वो श्रीमती दुर्गावती देवी शर्मा है। तो यहाँ पर आपने वो मैंने कहा था इन दोनों में डिफरेंस है इन दोनों क्वेश्चंस में। 18 मार्च उन्नीस सौ उनचालीस को जयपुर में किसके नेतृत्व में शेखावाटी महिला सत्याग्रहियों के प्रथम जत्थे ने गिरफ्तारी दी? तो ये श्रीमती दुर्गावती देवी शर्मा है। और जो ऊपर हमने क्वेश्चन देखा था ये पाँच मार्च की घटना है, जो जयपुर के नेतृत्व में छह स्त्रियों के जत्थे ने जयपुर में गिरफ्तारी दी, ये रतन देवी शास्त्री हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सन 1938 में ईस्वी में भरतपुर राज्य प्रजामंडल की स्थापना किसके प्रयासों से हुई? सन 1938 में भरतपुर राज्य प्रजामंडल की जो स्थापना हुई थी वो किसके प्रयासों से हुई? तो किशनलाल जोशी के। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जेंटलमैन एग्रीमेंट हुआ था, किनके मध्य हुआ था ये जेंटलमैन एग्रीमेंट? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये ध्यान रखेंगे आप। ये third option is correct, Mirza Ismail और हीरालाल शास्त्री के बीच हुआ था जेंटलमैन एग्रीमेंट, मिर्जा इस्माइल और हीरालाल शास्त्री के मध्य। मुंशी समरदान चारण द्वारा अजमेर में अठारह सौ उनबे एटीन एटी नाइन में प्रारंभ समाचार पत्र का क्या नाम था? तो इस समाचार पत्र का नाम था राजस्थान समाचार। अगला क्वेश्चन है, 1928 ईस्वी में स्थापित भरतपुर राज्य संघ का अध्यक्ष किसे बनाया गया था? गोपीलाल यादव को। स्वतंत्रता आंदोलन के दौर में राजस्थान की एकमात्र रियासत जहां उत्तरदायी शासन की दिशा में कोई विशेष पहल व प्रगति नहीं हुई थी, वो कौन सी रियासत थी? वो जैसलमेर थी, जिसे जवाहरलाल नेहरू ने आठवां आश्चर्य भी कहा है, क्योंकि इसमें उत्तरदायी शासन की दिशा में कोई काम नहीं हुआ था जैसलमेर में, इसलिए ये राजस्थान की एकमात्र ऐसी रियासत थी। अगला है, सागरमल गोपा का संबंध किस रियासत से था? तो ये मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, जैसलमेर से, जिसे मार दिया गया था जलाकर। त्याग भूमि के संपादक कौन थे? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। त्याग भूमि के संपादक थे हरिभाऊ उपाध्याय। सुमेलित करना है, कौन से प्रजामंडल का निर्माण कौन से वर्ष में हुआ? जयपुर प्रजामंडल 1931 में प्रथम बार, 1936 में दूसरी बार हुआ था। अलवर प्रजामंडल का 1938 में, धौलपुर प्रजामंडल का 1936 में, प्रतापगढ़ प्रजामंडल का 1945 में। ये सारे सुमेलित हैं। मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन का उद्घाटन किसने किया था? तो ये किया था आचार्य कृपलानी ने। कब किया था? नवंबर 1941 में। किस प्रजामंडल आंदोलन के तहत कृष्ण दिवस मनाया गया? तो कृष्ण दिवस मनाया गया मारवाड़ प्रजामंडल आंदोलन के तहत। जून 1941 में अलवर राज्य प्रजामंडल द्वारा आयोजित जागीर माफी प्रजा सम्मेलन राजगढ़ का उद्घाटन किसने किया? ये फिर से रिपीट हुआ है, तो श्री सत्यदेव विद्यालंकार। अगला क्वेश्चन है, किस रियासत के प्रजामंडल ने 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन से स्वयं को पृथक रखा और भाग नहीं लिया? किस किस प्रजामंडल ने भाग नहीं लिया? तो अलवर, जयपुर, जैसलमेर तीनों ने ही भाग नहीं लिया था, तो उक्त सभी, fourth option is right. Pandit Nainu Ram Sharma किस प्रजामंडल से संबंधित थे? कोटा, हाड़ौती क्षेत्र कोटा प्रजामंडल से संबंधित थे। राजनीतिक चेतना प्रसार के लिए राजस्थान सेवा संघ द्वारा 1922 से अजमेर से कौन सा साप्ताहिक पत्र प्रकाशित किया गया? 1922 से किया गया अजमेर से कौन सा साप्ताहिक पत्र प्रकाशित किया गया? तो वो था नवीन राजस्थान। 31 दिसंबर 1941 से 1 जनवरी 1946 तक उदयपुर में All India States People's Conference की अध्यक्षता किसने की? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। मेवाड़ राज्य का संविधान किसने तैयार किया था? तो मेवाड़ राज्य का संविधान के एम मुंशी, कन्हैयालाल माणिक्यलाल मुंशी ने किया। भारतीय संविधान सभा में बीकानेर की ओर से किसने भाग लिया था? तो भारतीय संविधान सभा में बीकानेर की ओर से भाग लेने वाले थे सरदार के एम पन्नीकर। महात्मा गांधी ने 1942 ईस्वी के भारत छोड़ो आंदोलन में रियासतों में स्वतंत्रता सेनानियों को संघर्ष का कौन सा नारा सुझाया था? राजाओं अंग्रेजों का साथ छोड़ो। मेवाड़ में प्रजामंडल के संस्थापक और प्रमुख कार्यकर्ता श्री माणिक्यलाल वर्मा को उन्नीस सौ उनचालीस में गिरफ्तार कर मेवाड़ में किस स्थान पर बंदी रखा गया? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। माणिक्यलाल वर्मा को उन्नीस सौ उनचालीस में गिरफ्तार किया गया, मेवाड़ की कौन से स्थान पे उनको बंदी बनाकर रखा गया? तो कुंभलगढ़ दुर्ग में। अगला क्वेश्चन है, कन्हैयालाल मित्तल, मांगीलाल भव्य और मकबूल आलम किस राज्य प्रजामंडल से संबंधित थे? तो ये झालावाड़ राज्य प्रजामंडल से संबंधित थे। सुमेलित करना है प्रजामंडल और उनके स्थापनकर्ता। झालावाड़ में किसने स्थापना की थी प्रजामंडल? झालावाड़ प्रजामंडल से संबंधित है कन्हैयालाल मित्तल। अगला है डूंगरपुर। डूंगरपुर से है भोगीलाल पांड्या, वागड़ के गांधी।
अगला है जैसलमेर। जैसलमेर से थे मीठालाल व्यास, 1945 में स्थापना की थी और बीकानेर से हैं मेघाराम वैद्य। अगला है अध्यापक शिवराम भील का संबंध किस कांड से था? तो शिवराम भील का संबंध पूनावाड़ा कांड से था, डूंगरपुर। पूनावाड़ा कांड, डूंगरपुर, शिवराम भील। राजपुताना की किस रियासत में आजाद मोर्चे की स्थापना हुई? जयपुर में। जैसलमेर के स्वतंत्रता सेनानी व प्रजामंडल आंदोलन के कार्यकर्ता सागरमल गोपा का देहावसान कैसे हुआ? ये वापस से बता रही हूँ मैं, जेल में हत्या जलाकर। जयपुर में 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन का संचालन किस संगठन ने किया? तो किस संगठन ने किया? आजाद मोर्चा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये फ्रेंड्स। जयपुर में 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन का संचालन किस संगठन ने किया? आजाद मोर्चा। निम्न में से कौन महंत प्यारेलाल हत्याकांड से संबंधित नहीं था? उसका बताना है कि कौन संबंधित नहीं था। तो सोमदत्त लहरी थे, ठाकुर केसरी सिंह बारहट थे, रामकरण थे, कौन नहीं था? Fourth option is correct, Mohanlal Jalori. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में किस अधिवेशन में देसी रियासतों के स्वतंत्रता आंदोलन को अपने अंग के रूप में अपनाया? तो स्वतंत्रता आंदोलन को अपने अंग के रूप में किस अधिवेशन में अप, अपनाया? हरिपुरा। कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन में, हरिपुरा गुजरात 1938 में हुआ था और जिसकी अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी। मारवाड़ में तरुण राजस्थान का संपादन किसने किया था? तो तरुण राजस्थान का संपादन किया था जयनारायण व्यास ने। अगला है झालावाड़ के राजा राणा राजेंद्र सिंह, जिनका शासनकाल था उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ तियालीस, ने किस वर्ष में गोलमेज सम्मेलन में एक दर्शक के रूप में भाग लिया? तो कब? 1930 में। 1938 में जोधपुर प्रजामंडल का नाम परिवर्तन कर कौन सा राजनीतिक संगठन गठित किया गया था? 1938 में जोधपुर प्रजा, प्रजामंडल का नाम परिवर्तित कर मारवाड़ लोक परिषद रखा गया था। सन 1936-37 में पुनर्गठित जय, जयपुर राज्य प्रजामंडल के अध्यक्ष बने थे। तो पहली बार श्री कपूर चंद पाटनी थे और 1931 में बाद में फिर से पुनर्गठित किया गया था, तो इनके अध्यक्ष बने थे, सॉरी संस्थापक थे श्री कपूरचंद पाटनी, तो प्रथम बार अध्यक्ष थे। तो पुनर्गठित जयपुर राज्य प्रजामंडल के अध्यक्ष थे चिरंजी लाल मिश्र। अगला है सेठ जमनालाल बजाज जयपुर राज्य प्रजामंडल के अध्यक्ष बने थे। कब बने थे? तो ये बने थे 1938 में।
अगला है 1936-37 में जयपुर प्रजामंडल की स्थापना में निम्न में से कौन संबंधित नहीं है? तो छत्तीस सैंतीस में जयपुर प्रजामंडल की स्थापना हुई थी तो उनसे संबंधित लोग कौन कौन से थे, उनके संस्थापक सदस्यों से कौन संबंधित नहीं है वो बताना है। तो जमनालाल बजाज थे, हीरालाल शास्त्री थे, कपूरचंद पाटनी थे, Achaleshwar Prasad. Third option is correct, ये नहीं थे। मेवाड़ प्रजामंडल के प्रमुख नेता जिन्हें भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 21 अगस्त 1942 को गिरफ्तार किया गया था, वो कौन थे? मेवाड़ प्रजामंडल के प्रमुख नेता माणिक्यलाल वर्मा, बलवंत सिंह मेहता और मोहनलाल सुखाड़िया, इन सबको गिरफ्तार किया गया था। उपयुक्त सभी। अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद का प्रथम अधिवेशन हुआ कहाँ? बम्बई में। जैसलमेर रियासत के इतिहास में पहली बार जवाहर दिवस कब मनाया गया? तो जैसलमेर रियासत में के इतिहास में पहली बार जवाहर दिवस 16 नवंबर 1930 को मनाया गया। बीसवीं सदी का राजस्थान इंपॉर्टेंट है, बुक का पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? बीसवीं सदी का राजस्थान पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? राम नारायण चौधरी के द्वारा। फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट, पहला ऑप्शन सही है, राम नारायण चौधरी के द्वारा। तो मैं again first option is correct. अब अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करना है प्रजामंडल और उनके निर्माण वर्ष से सुमेलित करना है। तो धौलपुर प्रजामंडल, बाकी तो सारे सेम ही हैं, मतलब तीन प्रजामंडल ऐसे हैं जिनका निर्माण वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस, नाइनटीन थर्टी नाइन है और एक का अड़तीस है। तो धौलपुर का 1938 है, बाकी इन तीनों का सिरोही का, किशनगढ़ प्रजामंडल का और कोटा प्रजामंडल का उन्नीस सौ उनचालीस है। तो याद रखेंगे सिरोही, किशनगढ़ और कोटा, सिरोही, किशनगढ़, कोटा उन्नीस सौ उनचालीस और धौलपुर 1938। अगला है, जयपुर में वर्धमान विद्यालय की स्थापना किसने की? तो अर्जुन लाल सेठी ने। राजस्थान की किस रियासत को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आश्चर्य कहा? ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ, जैसलमेर को, क्योंकि यहाँ पर जो उत्तरदायी शासन के लिए कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था, ये ही एकमात्र राजस्थान की ऐसी रियासत थी, तो इसे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आश्चर्य कहा था, जैसलमेर। 1938 में स्थापित मेवाड़ प्रजामंडल का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो मेवाड़ प्रजामंडल का प्रथम अध्यक्ष बलवंत सिंह मेहता थे। डंकेरी चोट सुन प्रजामंडल युगीन गीत के रचयिता थे कौन थे? जयनारायण व्यास। किस राजपूत राज्य के प्रजामंडल की स्थापना कलकत्ता में की गई थी? किस राजपूत राज्य के प्रजामंडल की स्थापना कलकत्ता में हुई थी? तो ये भी मैंने बताया था, बीकानेर प्रजामंडल की कलकत्ता में हुई थी और सिरोही की बम्बई में हुई थी।
वागड़ के गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? तो भोगीलाल पांड्या को जाना जाता है। Third option is correct, Bhogilal Pandya. उस नेता को पहचानिए जो जयपुर प्रजामंडल में सक्रिय नहीं था। तो कौन नहीं था सक्रिय? प्रयागराज भंडारी नहीं थे, बाकी के थे देवी शंकर तिवारी, दौलत मल भंडारी और रामकरण जोशी। प्रयागराज भंडारी नहीं थे। भरतपुर में राजनीतिक चेतना जागृत करने हेतु सबसे पहले गठित संस्था थी। कौन सी संस्था गठित की गई थी सबसे पहले? भरतपुर राज्य प्रजा संघ। राजस्थान सेवा संघ की स्थापना किस उद्देश्यों के साथ की गई थी? तो क्या उद्देश्य थे राजस्थान सेवा संघ की स्थापना के, जिनकी, जिसकी स्थापना 1919 में की गई थी? जागीरदारों में परस्पर मैत्री संबंध पैदा करना बिल्कुल सही। शासक व जागीरदारों के उचित अधिकारों का समर्थन करना बिल्कुल सही। जनता की शिकायतों का निवारण व राजनीतिक चेतना का प्रसार बिल्कुल सही। इन सब वजह को ध्यान में रखते हुए ही राजस्थान सेवा संघ की स्थापना की गई थी। उपयुक्त सभी सही हैं। राजस्थान सुधार, सॉरी, समाज सुधार के उद्देश्य से देश हितैषिणी सभा की स्थापना हुई थी। देश हितैषिणी सभा की स्थापना कहाँ हुई थी? समाज सुधार के उद्देश्य से उदयपुर में। सुमेलित कीजिए, एक तरफ प्रजामंडल है, दूसरी तरफ निर्माण वर्ष है। तो भरतपुर, मारवाड़, मेवाड़ और झालावाड़। तो मारवाड़ प्रजामंडल की स्थापना 1934, भरतपुर और मेवाड़ एक ही है, मतलब भरतपुर प्रजामंडल और मेवाड़ प्रजामंडल की 1938 में हुई थी और झालावाड़ प्रजामंडल की 1946 में। किस प्रजामंडल के सत्याग्रह के पहले सत्याग्रही श्री रमेश चंद व्यास थे तथा श्रीमती स्नेहलता, जो माणिक्यलाल वर्मा की पुत्री थी, को भी गिरफ्तार कर लिया गया था। किस प्रजामंडल के सत्याग्रह से पहले सत्याग्रही रमेश चंद्र व्यास और श्रीमती स्नेहलता को गिरफ्तार कर लिया गया था? कौन से प्रजामंडल की बात हो रही है यहाँ पे? मेवाड़, क्योंकि जो माणिक्यलाल वर्मा जी हैं वो मेवाड़ से ही संबंधित हैं। जयपुर प्रजामंडल के निम्न नेताओं में से कौन सा आजाद मोर्चा का सदस्य नहीं था? तो आजाद मोर्चा का स, अ, की शुरुआत हुई थी जयपुर प्रजामंडल में उन भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 1942 में। तो कौन उसका सदस्य नहीं था? तो ये वापस से आया शायद, रामकरण जोशी थे, दौलतमल भंडारी थे, हरीश चंद्र थे, हीरालाल शास्त्री नहीं थे। Third option is correct. अगला है, उत्तरदायी शासन की स्थापना की मांग स्वीकार करने पर भरतपुर के किस राजा को राजगद्दी छोड़ने के लिए बाध्य किया गया था? तो भरतपुर के राजा थे किशन सिंह।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में राजनीतिक गतिविधियों के संचालन हेतु सर्वप्रथम किस राज्य में 1934 में प्रजामंडल की स्थापना की गई थी? 1934 में जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना की गई थी। सन 1903 में शाहपुरा में किसने एडवर्ड सप्तम के राजारोहण का समारोह का विरोध किया था? केसरी सिंह बारहट ने। पोपाबाई की पोल और मारवाड़ की अवस्था नामक दो पुस्तकें हैं। तो पोपाबाई की पोल बहुत ही फ़ेमस पुस्तक है, किसने लिखी है? और मारवाड़ की अवस्था दोनों जय नारायण व्यास ने लिखी हैं। गणेश गणेशी लाल उस्ताद सरकारी नौकरी छोड़कर कविताओं के माध्यम से मारवाड़ में जागृति फैलाई। कविताओं का संग्रह किस पुस्तक में संग्रहित है? तो उनकी जो पुस्तक का नाम है गरीबों की आवाज़। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। गणेशी लाल उस्ताद सरकारी नौकरी छोड़कर कविताओं के माध्यम से मारवाड़ में जागृति फैलाई थी उन्होंने। तो कविताओं का जो संग्रह है वो किस पुस्तक में संग्रहित है? गरीबों की आवाज़ में। मारवाड़ में पहली बार किसने तिरंगा फहराते हुए 26 जनवरी 1932 में स्वाधीनता दिवस मनाया? छगन राज चौपासनी वाला ने। अगला है, अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद के सदस्य पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अप्रैल 1940 में किसको मारवाड़ की स्थिति का अवलोकन करते हुए जोधपुर भेजा हुआ, करने हेतु जोधपुर भेजा, जिन्होंने अपनी रिपोर्ट में मारवाड़ के वातावरण को दम घोटू बताया था। किसने बताया था मारवाड़ के वातावरण को दम घोटू? और पंडित नेहरू ने जिसे भेजा था मारवाड़ की स्थिति का अवलोकन करने के लिए, वो थे Pandit Dwarkanath Kachru. Third option is correct. राज्य का अंतिम प्रजामंडल कौन सा था? तो अंतिम था झालावाड़। माहेश्वरी नवयुवक मंडल का संबंध किस प्रजामंडल से माना जाता है? जैसलमेर प्रजामंडल से। सुमेलित है समाचार पत्र प्रकाशित होने का स्थान। तो समाचार पत्र कौन से स्थान से प्रकाशित होता था? प्रताप कानपुर से होता था। गणेश विद्यार्थी, गणेश शंकर विद्यार्थी इसके संस्थापक थे। राजस्थान समाचार अजमेर से, प्रजा सेवक जोधपुर से, उपयुक्त सभी सही हैं। अगला है 1934 में जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई? 1934 में मारवाड़ या जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना भंवरलाल सराफ की सर्राफ की अध्यक्षता में की गई। डूंगरपुर रियासत में शिक्षा प्रेमी नाना भाई खाट और कालीबाई को जून उन्नीस में अध्यापक श्री सेंगा भाई को बचाने की खातिर शहीद हुए थे। यह कांड किस नाम से जाना जाता है? तो ये हम सब जानते हैं, रास्तापाल कांड। कालीबाई के नाम से ही बहुत फ़ेमस है ये रास्तापाल कांड। इसने अपने अध्यापक को श्री सेंगा भाई को बचाने की खातिर शहीद हुई थी। और ये नाना भाई खाट वहाँ के मतलब निगरानी में थे स्कूल की। कोटा प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन नैनू राम शर्मा की अध्यक्षता में 14 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को कहाँ हुआ? कोटा प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन की बात हो रही है तो ये हुआ था मांगरोल बारह में। जयपुर प्रजामंडल को जयपुर रियासत द्वारा कब मान्यता प्राप्त की गई थी? जयपुर प्रजामंडल को जयपुर रियासत द्वारा कब के द्वारा 7 अगस्त 1938 को मान्यता प्रदान की गई थी। अलवर प्रजामंडल की स्थापना 1938 ईस्वी में किसने की थी? अलवा, अलवर प्रजामंडल की स्थापना की बात हो रही है तो पंडित हरिनारायण शर्मा और श्री कुंज बिहारी लाल मोदी दोनों। 1922 ईस्वी में राजपूताना का एजीजी कौन था? 1922 में राजपूताना का एजीजी था रॉबर्ट हॉलैंड। डाबड़ा कांड नागौर कब घटित हुआ? डाबड़ा कांड नागौर घटित हुआ था 13 मार्च उन्नीस को। किसके प्रयासों से उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में किशनगढ़ प्रजामंडल की स्थापना की गई? तो किस के प्रयासों से की गई थी? कांतिला, कांतिचंद चौथानी के प्रयासों से। ठाकुर छतर सिंह और ठाकुर पंचम सिंह का संबंध किस प्रजामंडल से है? तो धौलपुर प्रजामंडल से। किस नेता को शेरे भरतपुर की संज्ञा दी गई? तो गोकुल वर्मा को शेरे भरतपुर कहा जाता है। अलवर में जनजागृति फैलाने का श्रेय किसे जाता है? जिन्होंने आदिवासी संघ, अस्पृश्यता निवारण संघ और वाल्मीकि संघ स्थापित किए थे। पंडित हरिनारायण शर्मा। जयपुर प्रजामंडल व सरकार के मध्य समझौता कब हुआ था? 2 अप्रैल 1940 को। Fourth option correct. किसने सिरोही संदेश नामक समाचार पत्र में सिरोही के महारावल के निरंकुश शासन की कटु आलोचना की थी? भीम शंकर शर्मा। 1944 ईस्वी के अलवर प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन का अध्यक्ष किसे बनाया गया था? भवानी शंकर शर्मा को। 25 नवंबर 1946 को झालावाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? तो मांगीलाल भव्य की अध्यक्षता में। सागरमल गोपा की मृत्यु पर जांच के लिए किस कमेटी का गठन किया गया था, जिनको जलाकर मार दिया गया था जेल में? गोपाल स्वरूप पाठक कमेटी का गठन किया गया था। उदयपुर में अखिल भारतीय देसी लोक परिषद का छठा अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में हुआ था। ज्वाला प्रसाद और यमुना प्रसाद वर्मा ने 1910 में धौलपुर में किस सभा की स्थापना की थी? आचार सुधारिणी सभा। 1938 ईस्वी में धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? तो धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना की थी ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु और जौहरीलाल इंदु, एक व दो दोनों ने। भरतपुर प्रजामंडल के किस सदस्य को दूसरा जवाहरलाल नेहरू कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भरतपुर प्रजामंडल के कौन से सदस्य हैं जिनको दूसरा जवाहरलाल नेहरू कहते हैं? जुगल किशोर चतुर्वेदी को।
किसने भरतपुर प्रजा परिषद के कार्यों की प्रशंसा करते हुए कहा कि सामंती युग का अंत हो गया और प्रजातंत्र का उदय हुआ है? भविष्य में न तो जाट राज की स्थापना होगी, न ही राजपूत राज की, अब तो जनता ही का ही राज होगा। ये किसने भरतपुर प्रजा परिषद के कार्यों की प्रशंसा करते हुए कहा था? तो ये कहा था डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया ने। अगला क्वेश्चन है 1942 में बीकानेर राज्य प्रजा परिषद की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो रघुवीर दयाल गो, गोयल के द्वारा। किसकी अध्यक्षता में जयपुर प्रजामंडल ने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लेने का फैसला किया था? हीरालाल शास्त्री की अध्यक्षता में। 3 मार्च 1948 को जोधपुर में गठित पहली मिली जुली उत्तरदायी सरकार के प्रधानमंत्री कौन थे? जयनारायण व्यास जी। 1931 में कांतिलाल की अध्यक्षता में किस प्रजामंडल की स्थापना की गई थी? तो किस आ, किस प्रजामंडल की? बूंदी की। अगला है स्वामी श्रद्धानंद ने कहाँ पर स्वदेशी व शुद्धि आंदोलन चलाया था? तो स्वामी श्रद्धानंद ने धौलपुर में चलाया था यह आंदोलन, स्वदेशी व शुद्धि आंदोलन। डूंगरपुर के महारावल सेवा संघ द्वारा संचालित पाठ्यशालाओं, सॉरी ये हटा देती हूँ मैं एक बार। डूंगरपुर के महारावल सेवा संघ द्वारा संचालित पाठ्यशालाओं को बंद करवा रहे थे। तभी 30 मई उन्नीस ईस्वी को पुनावाड़ा गाँव की पाठशाला को तुड़वाकर वहाँ के अध्यापक शिवराम भील का निर्ममता से पीटा गया था। ये घटना कौन सा कांड कहलाती है? तो ये पहले भी पूछा गया था, आ, ये वापस से रिपीट हुआ है थोड़ा सा दूसरे तरीके से। तो शिवराम भील की बात करें तो ये कौन सी कांड से संबंधित हैं? तो ये पूनावाड़ा कांड से संबंधित हैं। कुशलगढ़ प्रजामंडल के संस्थापक कौन थे? भंवरलाल निगम। फर्स्ट ऑप्शन। डूंगरपुर में खादी कार्य के प्रसार के लिए श्री गौरी शंकर उपाध्याय द्वारा स्थापित संस्था थी, उस संस्था का नाम था सेवाश्रम। राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री श्री हीरालाल शास्त्री की जन्मस्थली है जोबनेर, जयपुर। ब्रिटिश सरकार ने डूंगरपुर के किस महारावल के प्रशासन से असंतुष्ट होकर उन्हें सिंहासन से च्युत कर उन्नीस सॉरी 1845 में वृंदावन भेज दिया, मतलब सिंहासन से हटा दिया। और डूंगरपुर के किस महारावल को प्रशासन से असंतुष्ट होकर ब्रिटिश सरकार ने उन्हें वृंदावन भेज दिया था? 1845 की घटना है ये, तो जसवंत सिंह द्वितीय। 24-25 नवंबर 1931 को मारवाड़ राज्य लोक परिषद का पहला अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया था? पुष्कर, अजमेर। सही कथन है पुस्तकें और उनके रचयिता। मारवाड़ में उत्तरदायी शासन आंदोलन क्यों? इसके रचयिता श्री जयनारायण व्यास, बिल्कुल सही। संघर्ष क्यों? श्री रणछोड़ दास गट्टानी, बिल्कुल सही। जो देश के लिए जिए, शंकर सहाय सक्सेना, उपयुक्त सभी सही हैं। अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद की अपील पर भारत की सभी रियासतों के प्रजामंडल ने रियासती दिवस कब मनाया था? 19 अप्रैल 1942 को। अगला है, डूंगरपुर के श्री गौरीशंकर उपाध्याय द्वारा निकाला जाने वाला हस्तलिखित समाचार पत्र का नाम बताइए। सेवक था। बूंदी राज्य लोक परिषद का अध्यक्ष किसे बनाया गया था? हरि मोहन माथुर को। महिमा देवी किंकर, रमा देवी और कृष्णा कुमारी, ये सब महिलाएँ किस आंदोलन को बढ़ाने में भूमिका निभाई थी इन्होंने? मारवाड़। अगला है, भारत छोड़ो आंदोलन के तहत भरतपुर में महिला सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? सरस्वती बोहरा ने। तमीशो कांड जो धौलपुर में हुआ था कब घटित हुआ था? आपको डेट बताने, 11 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। बम्बई में अखंड भारत नामक समाचार पत्र का संपादन करना किसने प्रारंभ किया था? ये किया था जयनारायण व्यास जी ने। प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब आयोजित हुआ? इसमें कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था और बीकानेर महाराजा ने भाग लिया था। तो प्रथम गोलमेज सम्मेलन की बात हो रही है तो 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931। सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। बिहार के एक धनाढ्य जैन महंत का धन प्राप्त करने हेतु मोतीचंद, जयचंद, अर्जुन लाल सेठी, इन सबने मिलकर उसको, उसकी हत्या कर दी थी। तो यह घटना क्या, कौन से हत्याकांड कहलाई? निमेज या आरा कांड कहलाती है। निमेज या आरा हत्याकांड। राजस्थान की देसी रियासतों में डाक टिकट एवं पोस्ट कार्ड की शुरुआत सर्वप्रथम 1904 में जयपुर रियासत में किसके द्वारा की गई? महाराजा माधो सिंह द्वितीय के द्वारा। What are the Indian states, देसी रियासतों पर लिखी हुई ये किसकी प्रसिद्ध पुस्तक है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जरूर याद रखिएगा। What are the Indian states Vijay Singh Pathik द्वारा। राजस्थान के प्रथम क्रांतिकारी जिन्होंने क्रांति व आज़ादी का पाठ पढ़ाने के लिए जयपुर में भारत की प्रथम राष्ट्रीय विद्यापीठ जैन वर्धमान विद्यालय की स्थापना की। तो सीधा अगर हम पूछें तो जैन वर्धमान विद्यालय की स्थापना किसने की थी? अर्जुन लाल सेठी ने। सुमेलित करना है समाचार पत्र और उनके प्रकाशक। आंगी बाण के प्रकाशक थे श्री जयनारायण व्यास। लोकवाणी पंडित देवीशंकर तिवारी। देश हितैषी मुंशी मुन्नालाल शर्मा। और त्याग भूमि ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, हरिभाऊ उपाध्याय। अगला क्वेश्चन है, बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह 1931 में गोलमेज सम्मेलन लंदन में भाग लेने गए थे। तब श्री चंद्रमन बहड़ व साथियों ने बीकानेर एक दिग्दर्शन नामक पुस्तिका वितरित करवा दी थी उनकी अब्सेंस में। इस घटना के कारण महाराजा ने उन्हें कड़ी सजाएँ दी थी और वो क्या कहलाता है?
बीकानेर बीकानेर षड्यंत्र अभियोग कहलाता है। उनके अब्सेंस में ये उनके खिलाफ जो बुक थी बीकानेर बीकानेर एक दिग्दर्शन, ये पुस्तिका वितरित करवाई थी, इसलिए बीकानेर षड्यंत्र अभियोग हुआ था, जिसमें उनके सजाएं दिलवाई गई थी श्री चंदनमल बहड़ को और उसके साथियों को। किंग जॉर्ज पंचम की घोषणा तेईस बारह उन्नीस सौ उन्नीस, तेईस दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस के अनुसार नरेंद्र मंडल की स्थापना कब की गई? नरेंद्र मंडल की स्थापना 1920। महेंद्र कुमार, मदन पराजय, पार्श्व यज्ञ आदि किसकी कृतियां हैं? ये किसकी कृतियां हैं? अर्जुनलाल सेठी। किसने अपनी आत्मकथा प्रत्यक्ष जीवन शास्त्र, याद रखेंगे प्रत्यक्ष जीवन शास्त्र व 1930 में एक गीत प्रलय प्रतीक्षा नमो नमो लिखा जो बहुत लोकप्रिय हुआ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रलय प्रतीक्षा नमो नमो लिखा एक गीत, वो किसका है जो बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय हुआ? पंडित हीरालाल शास्त्री द्वारा। लास्ट क्वेश्चन है वन फिफ्टीथ, कौन पहले व आखिरी भारतीय थे जो देश के गवर्नर जनरल बने? तो वो थे सी राजगोपालाचारी। तो ये थे हमारे डेढ़ सौ क्वेश्चंस। होप आपकी तैयारी में ये मदद करेंगे और हमें ज़रूर बताएं कि आपके कितने सही हुए इनमें से क्वेश्चंस। और एक क्वेश्चन जो मैंने पूछा था बारहवें नंबर का, उसका कमेंट बॉक्स में रिप्लाई ज़रूर करें। Hope you like it. If you like it please hit the thumbs up button. Please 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 subscribe the channel. Put your views and suggestion in comment box. So thank you.